हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है drktv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर, राजस्थान से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से जिन लोगों को सेक्स की समस्या रहती है, जिन लोगों के अंदर लिंग में तनाव की समस्या रहती है, वो प्रॉपर सेक्सुअल एक्ट परफॉर्म नहीं कर पाते, इसको हम कैसे हम पूरी तरह से ठीक करें, इसके ऊपर पूरा का पूरा जो साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है मैं आप लोगों को समर्पित कर रहा हूं। इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। पूरा का पूरा केस मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, समझिएगा। दोस्तों, ये जो एग्जाम्पल है ये 36 ईयर ओल्ड मेल का एग्जाम्पल है और ये जो मेल है इनको सेक्सुअल प्रॉब्लम रहता है। अच्छा, सेक्सुअल प्रॉब्लम में क्या रहता है कि ये जैसे ही अपने पार्टनर के साथ में सेक्सुअल एक्टिविटी परफॉर्म करने जाते हैं तो इनके अंदर क्या है कि प्रॉपर तरीके से इरेक्शन नहीं आ पाता। ये बताते हैं कि सर एक बार तो इरेक्शन आ जाता है, लेकिन जैसे ही मैं पेनिस को जो वजाइना है उसके अंदर इंसर्ट करने की कोशिश करता हूं या इंसर्ट करने की जैसे ही मैं तैयारी करता हूं तो ये जो लिंग है वो वापस से क्या हो जाता है, मेरा डाउन हो जाता है। और उसके डाउन होने की वजह से हम दोनों के बीच में जो रिलेशन है वो प्रॉपर नहीं बन पाता, जिसकी वजह से बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे डिस्प्यूट क्रिएट हो रहे हैं। मेरा जो पार्टनर है वो भी इरिटेट हो रखा है। अच्छा, तो मैंने सर जो मेरा ये जो प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम से रिलेटेड मैंने ट्रीटमेंट है वो काफ़ी लिया, मैंने अपनी तरफ से ही लिया और मैंने कुछ टैबलेट्स को भी यूज़ किया, जैसे कि मार्केट में खूब सारी चीज़ें अवेलेबल है, उनके हिसाब से मैंने ट्रीटमेंट लेने की कोशिश की, लेकिन उन सब चीज़ों से मुझे इतना बेनिफिट नहीं मिला। तो उसके बाद में मैंने क्या है कि अपने टेस्ट करवाए, मैंने जांचें करवाई, तो जांचों के अंदर मैंने मेरा पेनिस डॉपलर भी करवाया, वो मेरा नॉर्मल है। मैंने सर टेस्टोस्टेरोन करवाया, वो भी मेरा नॉर्मल है। सर मेरा थायराइड प्रोफाइल वो भी नॉर्मल है, मुझे डायबिटीज़ भी नहीं है, मुझे हाइपरटेंशन भी नहीं है, और मेरे बॉडी के जो विटामिन्स के लेवल है, जैसे बी ट्वेल्व का लेवल है, विटामिन डी थ्री का लेवल है, विटामिन सी का लेवल है, ये सारे कुछ नॉर्मल है सर, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। और मैं कई बार ये टेस्ट करवा चुका हूँ, इनके से गुजर चुका हूँ, तो ये सारे मेरे नॉर्मल है, मतलब फिजिकली सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट फिर भी मैं प्रॉपर तरीके से सेक्सुअल एक्ट है वो परफॉर्म नहीं कर पाता। तो यहाँ पर थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है, थोड़ा और गहराई से इस केस के अंदर उतरने की ज़रूरत है। जब मैंने उनसे इंटरव्यू किया तो उन्होंने मुझे बताया कि सर जो नाइट इरेक्शन है वो मेरे कभी-कभी आ जाता है, कभी-कभी अर्ली मॉर्निंग भी आ जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जैसे ही अपने पार्टनर के पास सेक्सुअल एक्टिविटी परफॉर्म करने जाते हैं तो एक बार तो इरेक्शन उनके आ ही जाता है, लेकिन जैसे ही ये इंसर्ट करना स्टार्ट करते हैं या जैसे ये कंडोम यूज करना शुरू करते हैं तो उसी समय इनका जो इरेक्शन है वो क्या हो जाता है, डाउन हो जाता है। तो यहां पर अगर ऐसी स्थिति है कि टेस्ट सारे नॉर्मल है, एक बार इरेक्शन आ जाता है और उसके बाद में अगर इरेक्शन डाउन हो जाता है तो इसका मतलब ये जो प्रॉब्लम है ये फिजिकल नहीं है, ये फिजिकली नहीं है। फिजिकली मतलब इस समस्या का जो कारण है वो एनाटॉमिकली कोई कारण नहीं है, मतलब एनाटॉमिकल कोई डिफेक्ट इस समस्या का कारण नहीं है। तो फिर कारण क्या है? मतलब यहां पर इसका जो कारण है वो कारण क्या है, वो है साइकोलॉजिकल। यहां पर इसका जो कारण है वो कारण क्या है, साइकोलॉजिकल। मतलब हमारा जो माइंड है वो इसके लिए क्या है, रेस्पॉन्सिबल है। अच्छा सर, दिमाग की वजह से भी सेक्सुअल प्रॉब्लम हो सकता है? जी, दिमाग की वजह से भी सेक्सुअल प्रॉब्लम हो सकता है। और जो एक बहुत बड़ा खुलासा मैं आप लोगों के साथ में करूं कि जो 90% जो सेक्सुअल प्रॉब्लम होती है ना, 90% जो इरेक्शन के अंदर कमी का जो प्रॉब्लम है, जो सेक्स की इच्छा कम होने का जो प्रॉब्लम है, चाहे वो मेल के अंदर हो चाहे वो फीमेल के अंदर हो, आपका जो इजैकुलेशन है वो प्रॉपरली हो नहीं पा रहा, इजैकुलेशन जल्दी हो पा रहा है, जो प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का प्रॉब्लम है, जो डिलेड इजैकुलेशन का प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोगों का जो वीर्य है वो स्खलित ही नहीं हो पाता, मतलब जो वीर्य है वो डिलेड हो जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये मैक्सिमम जो प्रॉब्लम है ये कहां से रिलेटेड होती है, हमारे माइंड से रिलेटेड होती है। और जितना भी सेक्सुअल इमोशन है हमारे अंदर, जितना भी सेक्सुअल इमोशन है वो सारा का सारा कहां क्रिएट होता है, माइंड से क्रिएट होता है। और अगर हम किसी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से गुजर रहे होते हैं, किसी इमोशनल प्रॉब्लम से गुजर रहे होते हैं, किसी कॉन्फ्लिक्ट से गुजर रहे होते हैं, मान लीजिए कि मैं किसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन, जैसे मान लीजिए कि बिजनेस की स्ट्रेस उससे गुजर रहा हूं, रिश्तों के स्ट्रेस से गुजर रहा हूं, मतलब हस्बैंड वाइफ के बीच में बहुत ही कॉन्फ्लिक्टिंग रिलेशनशिप है, मतलब दोनों के बीच में एक हार्मोनियस रिलेशनशिप नहीं बना हुआ, मैं फैमिली डिस्प्यूट से गुजर रहा हूं या किसी भी प्रकार के हेल्थ प्रॉब्लम्स के स्ट्रेस से गुजर रहा हूं, तो ये सारे के सारे जो स्ट्रेस है ये सारे के सारे क्या करते हैं, एंजाइटी। और एंजाइटी के अंदर मेरे जो इमोशंस है वो किस में जा रहे हैं, मेरे इस फियर में, मेरे इस डर में, मेरे इस एंजाइटी के अंदर इमोशन जा रहे हैं। तो मेरे जो इमोशंस हैं, हर व्यक्ति अपने इमोशंस को एक टाइम पे एक ही जगह इन्वेस्ट कर सकता है। अब मान लीजिए कि इमोशन अगर इधर इन्वेस्ट हो गए तो फिर सेक्स के अंदर इमोशन इन्वेस्ट हो पाएंगे क्या? तो सेक्स के अंदर इमोशन इन्वेस्ट नहीं हो पाएंगे। तो जो सेक्सुअल सिस्टम है हमारा, उस सेक्सुअल सिस्टम को रन करने के लिए, उसको चलने के लिए जो इमोशनल एनर्जी चाहिए, जो सेक्सुअल एनर्जी चाहिए, वो सेक्सुअल एनर्जी नहीं मिल पाती। और जब सेक्सुअल एनर्जी नहीं मिल पाती तो हमारा सेक्सुअल सिस्टम प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाता। तो यहां पर इस चीज को बहुत अच्छे समझने की जरूरत है कि हमारा जो माइंड है वो इसके लिए क्या होता है, रेस्पॉन्सिबल होता है। अच्छा, एंजाइटी वाला कारण होता है। अच्छा, कई बार एंजाइटी नहीं होती तो भी कुछ कारण हो सकते हैं। अच्छा, कौन से कारण हो सकते हैं, समझना कि कुछ लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए कि जो हस्बैंड वाइफ है उनके बीच में ज़्यादा डिस्प्यूट चल रहे हैं, उनके बीच में लड़ाई झगड़े हैं वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, और या फिर वो डिस्टेंस पे रहते हैं, बहुत ज़्यादा दूरी पे रहते हैं, जिनका मिलना महीने में या दो महीने में या सप्ताह में या पंद्रह दिन में या ज़्यादा टाइम से उनका मिलना हो रहा होता है, तो धीरे धीरे ये क्या करते हैं कि अपने खुद के सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन के वे तलाश लेते हैं, रास्ते तलाश लेते हैं। जैसे कि इन्होंने एक रास्ता तलाश लिया था, वो रास्ता था मास्टरबेशन का।
मतलब हस्त मैथुन का जो तरीका है वो इन्होंने ईजाद कर लिया मास्टरबेशन का कि भाई ठीक है, अपन अपने पार्टनर के साथ में पंद्रह दिन से मिलने जा रहे हैं तो पंद्रह दिन बीच में क्या करेंगे, तो पंद्रह दिन अपन ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, हस्त मैथुन करना स्टार्ट कर दिया, मास्टरबेशन करना स्टार्ट कर दिया। अच्छा, अब ये जो मास्टरबेशन करना स्टार्ट कर दिया तो मास्टरबेशन के अंदर जो भी सेक्सुअल फैंटेसीज बन रही है तो उनसे हमारा जो सेक्सुअल साइकिल है वो तो कंप्लीट हो रहा है, तो हमारा जो सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन है वो तो डेवलप हो रहा है, वो तो अचीव हो रहा है। और अगर यहाँ पर सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन आपका अगर मास्टरबेशन से डेवलप हो रहा है तो धीरे धीरे हमारी जो मास्टरबेशन के ऊपर क्या बनती चली जाती है, डिपेंडेंसी। मतलब जो मजा लेना है तो क्या करना पड़ेगा, मास्टरबेशन करना पड़ेगा। तो ये जो डिपेंडेंसी है वो इनके अंदर डेवलप हो गई। अब इस डिपेंडेंसी के कारण अगर ये अपने पार्टनर से मिल रहे हैं, अपने स्पाउस है उससे मिल रहे हैं, तो पार्टनर के साथ में ये इतना ज़्यादा सेक्सुअल थ्रस्ट है वो फील नहीं कर पाते, मतलब इतनी ज़्यादा इनको प्यास महसूस हो नहीं पाती कि मुझे मेरे पार्टनर के साथ में सेक्सुअल रिलेशंस बनाने हैं, रोमांटिक रिलेशनशिप बनाने हैं या नहीं बनाने, मतलब इनको यहाँ पर इतना ज़्यादा सेक्सुअल एनर्जी अपने पार्टनर के साथ में नहीं फील हो पाता। मतलब इस चीज़ को कुछ इस तरह समझिए कि जब भाई साहब आपने बाहर खाना खा लिया तो फिर घर पे खाना खाने का मन करेगा क्या? नहीं करेगा। या फिर आपका अगर पेट भरा हुआ है तो आपके सामने कितनी भी सुंदर कितनी भी प्यारी डिश क्यों ना हो, आपका मन नहीं करेगा। यही सेम स्थिति यहाँ पे हो जाती है कि जब आप मास्टरबेशन से अपना जो सेक्सुअल सिस्टम है उसके साइकिल को कंप्लीट करते रहते हो, अपने सेक्सुअल साइकिल को पूरा करते रहते हो, तो फिर जो प्रॉपर जो सेक्सुअल रिलेशंस होते हैं जो आपके स्पाउस के साथ में, उस टाइम आपके पास में सेक्सुअल एनर्जी बचती नहीं है कि आप अपने पार्टनर के साथ में भी क्या कर लो, सेक्सुअल रिलेशंस मेंटेन कर पाओ। तो यहाँ पर एक बड़ी मिस्टेक हो जाती है कि कई बार लोग है वो मास्टरबेशन के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं। हालांकि मास्टरबेशन सही या गलत का नहीं है, मुद्दा है कि अगर आप ये कर रहे हो तो इसके कारण कई बार ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है कि जिसके कारण हम अपना एक वे ढूंढ लेते हैं अपने आप को सेटिस्फाई करने का। तो जब हम अपने आप को सेटिस्फाई कर लेते हैं तो वो फिर पार्टनर के साथ में सेटिस्फैक्शन क्रिएट नहीं हो पाता, और वहाँ क्रिएट नहीं हो पाता तो फिर वहाँ पर हम क्या करते हैं, अपने आप को दूर करने की कोशिश करने लग जाते हैं। ठीक है, नहीं हो रहा तो चलो ठीक है, कोई बात नहीं, हमने मास्टरबेशन कर लिया। इस तरह से धीरे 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 क्या होता है, दोनों पार्टनर्स के बीच में दूरी बढ़ती चली जाती है, जैसा कि इनके साथ में हुआ। तो अगर आप इस तरह की किसी एक्टिविटी के अंदर इंडल्ज हो तो दोस्तों आप अपने स्पाउस के साथ में अगर बहुत ही बेहतरीन रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं तो एक चीज़ तो दिमाग में बहुत अच्छे से डाल लीजिएगा कि जो भी डाइवर्जेंस है हमारे सेक्सुअल एनर्जी के जितने भी डाइवर्जेंस है जिसकी वजह से हमारा जो सेक्सुअल साइकिल कंप्लीट हो जाता है, उसको हमें क्या करना होता है, अपनी तरफ से छोड़ना होता है, उसको हमें अपनी लाइफ के अंदर किनारा करना होता है, तभी हम अपने पार्टनर के साथ में क्या हो पाते हैं, सेटिस्फाई हो पाते हैं। और दूसरा हमारा जो एंजाइटी वाला पार्ट है, जिस भी चीज़ को लेके हमारे दिमाग में ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट चलती है, उसको हमें क्या करना होता है, करेक्ट करना होता है। यहाँ पर जो सेक्स थेरेपी है उसकी प्रॉपर तरीके से क्या करनी होती है, प्रैक्टिस करना होता है। कॉग्निटिव बिहेवियरल सेक्स थेरेपी की बहुत अच्छे से अभ्यास करनी होती है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। दोस्तों हम लोगों ने जितनी भी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती है, चाहे वो प्रीमेच्योर इजैकुलेशन की हो, चाहे वो इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम हो, चाहे वो जो सेक्सुअल जो इंटरेस्ट है वो कम होने की प्रॉब्लम हो, इन सब प्रॉब्लम्स को हम किस तरह से पूरी तरह से अपनी ज़िंदगी से हटाएं, अपने आप को बहुत ही अच्छा फील करवाएं, अपने पार्टनर को बहुत अच्छा फील करवाएं, एक हेल्दी सेक्सुअल रिलेशंस क्रिएट करें, फिजिकल रिलेशंस क्रिएट करें जिसमें दोनों पार्टनर इक्वली सेटिस्फाई हो। तो इन सब चीज़ों को हम कैसे अपनी ज़िंदगी के अंदर अचीव कर सकते हैं, इसके ऊपर हमने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा कोर्स लॉन्च किया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Cognitive behavioural sex therapy, sex therapy के नाम से उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने अंदर इंस्टॉल करके अपनी हर प्रकार की जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स है उसको अपनी ज़िंदगी से क्या कर सकते हो, टाटा बाय बाय कर सकते हो और एक हेल्दी सेक्सुअल रिलेशनशिप का आनंद ले सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।